एक योगी के जीवन में समस्वरता होती है, एक ही स्वर उसके भीतर गूंजता है। वो परमात्मा की याद में ही रहता है, वो युक्त होता है, जड़ा होता है परमात्मा से। उसका मन खंड खंड नहीं होता, एक ही होता है। लोगों के अंदर अनेक स्वर गूंजते हैं क्योंकि उनका मन खंडित है, परंतु योगी का जो मन है वो खंडित नहीं है, वो अखंड है। और इसी अखंडता के कारण उसके अंदर शांति है, उसके अंदर आनंद है। लोगों में अलग-अलग स्वर होते हैं क्योंकि मन बटा है। मन के बारे में साइकोलॉजिस्ट कहते हैं कि मन के तीन हिस्से हैं। एक तो होता है जो चेतन मन है, एक अचेतन और एक अवचेतन मन होता है। तो जो अलग-अलग खंड हैं वो अलग-अलग स्वर निकालते हैं और उनके बीच में कोई सामंजस्य होता ही नहीं है। जैसे आप कोई उपवास रख लें तो आपके चेतन मन ने, लॉजिकल माइंड ने डिसाइड किया कि मुझे व्रत रखना है, मुझे उपवास करना है, आज ज़रूरी है, आज पूर्णिमा है, या आज मुझे माता के लिए व्रत रखना है। तो निर्णय कहाँ से लिया गया? निर्णय लिया गया चेतन मन से। लेकिन आपका जो Unconscious माइंड है, जब आप नींद में जाते हैं तो वो एक्टिव हो जाता है। तो वो क्या करता है, आपके सामने अलग-अलग तरह के भोजन प्रस्तुत करता है। तो सपने में आप उन सब भोजन को ग्रहण कर रहे होते हैं, व्यंजनों को ग्रहण कर रहे होते हैं, क्योंकि अंदर जो दबा हिस्सा है वो तो भोजन करना चाहता था, आपने ज़बरदस्ती से भोजन करने से रोक दिया। आप कहीं घूमने जाते हैं, सुबह सुबह आप मॉर्निंग वॉक पे गए, आप बहुत दिनों से किसी से मिलना नहीं चाहते, अचानक कोई व्यक्ति सामने आ गया। अब जैसे ही वो आता है, अंदर से आवाज़ आती है, पता नहीं कौन आ गया, एक तो इसे बचने की कोशिश कर रहा था, इतने दिनों से प्रयास हो रहा था, आज सुबह सुबह ही इसने दर्शन दे दिए। तो अंदर से जो अचेतन मन है वह असली बात जो वास्तविकता है वो बोलने लगता है। लेकिन समाज है, व्यवस्था है, तो चेतन मन क्या करेगा, सिचुएशन को संभालेगा। वो फिर बोलना शुरू करता है कि आपसे मिलके बड़ी प्रसन्नता हुई, बहुत सुंदर दर्शन आपने दिए, सुबह सुबह हमारे को इतनी प्रसन्नता मिली आपके कारण। तो आप एक झूठा व्यवहार करने लग जाते हैं। जो चेतन मन है ये समाज की देन होता है। जब एक बच्चा पैदा होता है तो उसका मन एक होता है, लेकिन हम धीरे धीरे क्या करते हैं, उस बच्चे को ट्रेन करना स्टार्ट कर देते हैं, उसे सिखाना शुरू कर देते हैं क्या सही है और क्या गलत है। तो जो गलत चीज़ है, जो समाज के अकॉर्डिंग गलत है, बच्चा उसको दबाने लगता है।
और धीरे धीरे क्या होता है, वो जो अचेतन हिस्सा है वो अंदर और ज़्यादा दबता जाता है, वो सारी इच्छाएं अंदर चली जाती हैं। तो हमारे अंदर एक कबाड़ा इकट्ठा होता जाता है, वही कबाड़ा जो है वो अचेतन मन कहलाता है। तो किसी के ड्राइंग रूम को आप देखते हैं तो बड़ा शानदार दिखेगा, लेकिन उसके घर के स्टोर को देख लीजिए तो उसकी वास्तविकता पता चलती है। तो चेतन मन तो सामने से हम सुंदर रखते हैं, समाज में अपनी छवि अच्छी रखते हैं, अच्छे ढंग से बात करते हैं, अच्छे ढंग से व्यवहार करते हैं, परंतु अंदर हम क्या उस व्यक्ति के बारे में बोल रहे हैं वही हमारी सच्चाई होती है। शिक्षक जो है बच्चों को कहते हैं कि तुम्हें बड़ों का आदर करना चाहिए, गुरुजनों का आदर करना चाहिए, लेकिन बच्चे के अंदर से वो आदर आता नहीं। वो दंड के कारण तो आदर कर लेता है, लेकिन अंदर से वो आदर नहीं करता। अंदर से वो कहता है कि तुम आदर के योग्य ही नहीं हो, मुझे तुम में कुछ भी दिखाई नहीं देता। तो जो आदर है वो सिर्फ झूठा हो जाता है। जब आदर सहज रूप से फलित होता है तो वो सही माना जाता है। कहते हैं कि भगवान बुद्ध ने बहुत तपश्चर्या की, बहुत सालों तक वह बहुत कम भोजन करके जीवित रहे। कुछ महीनों तो वो सिर्फ चावल का एक दाना खाकर जीवित रहे। पूरा शरीर एकदम सूख गया। एक बार वो निरंजना नदी पार कर रहे थे तो उन्हें ऐसा आभास हुआ कि मैं एक छोटी सी नदी पार नहीं कर पा रहा तो मैं भवसागर कैसे पार करूंगा। तो उन्होंने वो सारी तपश्चर्या छोड़ दी। तो उनके मित्र नाराज हो गए, उन्हें छोड़कर चले गए। बुद्ध को जब ज्ञान हुआ तो उन्हें लगा कि मुझे उनकी मदद करनी चाहिए, क्योंकि करुणा अंदर आ गई थी। तो ढूंढते ढूंढते वो सारनाथ पहुंच गए। तो पांचों बैठे हुए थे। उन्होंने बुद्ध की उपेक्षा की और निश्चय किया कि हम इन्हें प्रणाम भी नहीं करेंगे। तो भगवान बुद्ध उनके पास फिर भी आते रहे, क्योंकि उनके अंदर करुणा थी। तो भगवान जैसे ही पास आए, उनका निर्णय बदल गया, उन पांचों का निर्णय बदल गया और अपने आप ही आदर अंदर से फलित होने लगा और भगवान बुद्ध के चरणों में एक एक करके वो गिरते चले गए। भगवान बुद्ध ने कहा कि तुमने तो कुछ और निर्णय लिया था, अब क्यों ऐसा करते हो? तो उन्होंने कहा पता नहीं, कुछ अंदर से ऐसा भाव अपने आप ही आपको देखकर प्रकट हो गया कि आदर सहज रूप से आ गया। तो ये जो सहज रूप से आता है वही आपकी वास्तविकता है। तो हम जो भीतर से हैं वही हमारी असलियत है। श्री कृष्ण गीता में कहते हैं जो भीतर घटित होता है वही आपकी सच्चाई है। बाहर से हम कितना भी नाटक करें वो हमारी सच्चाई नहीं होती। एक योगी अंदर और बाहर से एक रहता है, उसका स्वर एक होता है। वो अलग-अलग स्वरों में बात नहीं करता, वो एक स्वर में बात करता है। वो चीजों को खंड-खंड में नहीं देखता, वो समग्रता से अपने जीवन को बिताता है। कहते हैं कि जब सदगुरु बांके की मृत्यु हुई तो उनके पास, उनके विहार के पास एक अंधा व्यक्ति रहता था। तो उस अंधे व्यक्ति ने कहा कि मैं नेत्रहीन हूँ, मैं देख तो नहीं सकता, मैं लोगों का जो व्यवहार है, फेस पर कैसी भाव भंगिमाएं बनती हैं, ये तो मैं नहीं देख पाता हूँ, लेकिन मैं उनकी वाणी, उनके शब्द सुनकर बता पाता हूँ कि वो व्यक्ति क्या कहना चाहता है। उसके शब्दों के पीछे जो छुपे हुए भाव हैं, वो भाव मुझे पता चलने लग जाते हैं। तो शब्द मुझे बताते हैं। तो चरित्र का जो विश्लेषण है, मैं शब्दों के आधार पर करता हूँ, ना कि चेहरे के आधार पर करता हूँ। मैंने बहुत लोगों को सुना, लोग जब बात करते हैं, प्रसन्नता जाहिर करते हैं, किसी के घर में कोई खुशी आई, किसी का महल बन गया, किसी को सफलता मिल गई, किसी के घर में धन धान्य आ गया, तो लोग उत्सव मनाते हैं, एक दूसरे को बधाई देते हैं। लेकिन मैंने उनकी जो बधाई है, जो उन्होंने दूसरे का अभिवादन किया है, उन सब स्वरों के पीछे छुपी हुई ईर्ष्या को सुना। उनके अंदर ईर्ष्या थी, द्वेष था, क्रोध था कि मेरा ये साथी मेरे साथ ही पढ़ा, ये कहाँ से कहाँ पहुंच गया और मैं पीछे ही रह गया। तो मन में ईर्ष्या का भाव था। जब लोग दूसरे को शोक प्रकट करने जाते थे तो उनके भीतर खुशी दिखाई दी। किसी का मकान जल गया तो लोग शोक प्रकट करने गए, लेकिन अंदर एक खुशी थी कि मेरा मकान बच गया, मेरा घर परिवार बच गया। तो भीतर उनके खुशी दिखाई देती थी। तो लोग जो शब्द कहते हैं वो कुछ और थे, लेकिन भावना कुछ और थी। ये मैंने महसूस करी। लेकिन बांकेई के स्वर में मुझे सदैव एक ही चीज सुनाई दी। जब वो प्रसन्नता प्रकट करते थे तो पूर्ण रूप से प्रसन्न होते थे। अंदर बाहर एक था, एक ही स्वर था। जब वह दुखी होते थे, शोक प्रकट करते थे, तो वास्तविकता में वो महसूस करके बोलते थे। अंदर ऐसा नहीं था कि अंदर खुशी हो रही होती थी कि इसका बुरा हुआ है, अंदर से वाकई वो दुखी भी होते थे। तो सब कुछ जो था वो एक था, एक ही स्वर था, और यही योगी की निशानी होती है। योगी खंड खंड नहीं, वो अखंड है, इसीलिए वो शांत है, आनंदित है। दूसरी बात आती है समग्रता। वो हर चीज समग्र रूप से करता है, टोटैलिटी में करता है। अगर वह प्रसन्न है, खुश है, तो रोया रोया खुशी से नाचेगा। अगर रो रहा है तो रोया रोया रोएगा।
परंतु ज्ञानी क्यों रोएगा? ज्ञानी तो कभी नहीं रो सकता। आम लोग रोते हैं। आम लोग क्यों रोते हैं? वो रोते हैं अपने मोह और आसक्ति के कारण। एक बच्चा मेले में खो गया, उसकी आइसक्रीम नीचे गिर गई तो रोने लग गया। क्यों? क्योंकि आसक्ति हो गई थी आइसक्रीम से। ऐसे ही लोगों का धन खो जाता है, रिश्ते खो जाते हैं तो रोते हैं क्योंकि मोह है। लेकिन ज्ञानी क्यों रोता है? ज्ञानी के जो आंसू हैं उसकी कीमत है, क्योंकि वह करुणा में रोता है, वो किसी के दुख में रोता है। वो अपने दुख में नहीं रोता, वो दूसरे के दुख में दुखी और दूसरे के सुख में सुखी होता है। तो जीसस ने कहा कि जब आत्मज्ञान होता है तो पहला क्षण बड़ा ही डामाडोल करने वाला होता है, क्योंकि उस समय लगता है कि चारों तरफ जो लोग हैं वो तो बेहोश हैं, वो अपने लिए खुद ही गड्ढा खोदते हैं, खुद ही नरक का सृजन करते हैं और खुद ही रोते हैं, चिल्लाते हैं। तो ज्ञानी जो है उनको बचाने के लिए प्रयास करता है। जब वो गड्ढे में गिर रहे होते हैं तो दुखी होता है, उसकी आंखों से आंसू बहते हैं कि यह क्षण इन्हें मोक्ष में पहुंचा सकता था और इसी क्षण में इन्होंने अपने लिए दुख का निर्माण कर दिया। ज्ञानी खुश होता है दूसरे की खुशी में। तो जो व्यक्ति योगी होगा वो हर चीज पूरी तल्लीनता से करता है। कर्म उसके लिए आनंद है, फल की चिंता नहीं करता। उसी क्षण में पूरी तरह से डूब जाता है, तल्लीन हो जाता है। गड्ढा खोदेगा तो पूरी तरह गड्ढा खोदने वाला बन जाता है। कुछ कह रहा है तो पूरी तरह शब्द बन जाता है, सुन रहा है तो वो संगीत बन जाता है। तो अपने आप को एक करने का प्रयास कीजिए। जब आप एक होंगे, अखंड होंगे, तभी आप सभी के जिंदगी में शांति और आनंद आएगा। और इसी शांति और आनंद के लिए हम इस संसार में भटक रहे हैं और इसे ही प्राप्त करना चाहते हैं। तो अपनी जिंदगी को ठीक कीजिए, अपनी जिंदगी को सुधारिए। सब।
ओम श्री परमात्मने नमः। आप सभी भक्तों को बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद। और आप सब के लिए प्रत्येक वर्ष की तरह 108 कुंडीय श्री गणेश लक्ष्मी महायज्ञ का आयोजन इस बार फिर से आनंदधाम आश्रम में आयोजित किया जा रहा है। वर्षों से यहाँ साधनाएं, जप तप, मंत्र पाठ, यज्ञ आहुति, अर्चन वंदन का कार्यक्रम चलता ही रहता है।
इस बार विशेष रूप से यज्ञ का कार्यक्रम तो रखा ही है, साथ साथ में सभी भक्तों को हम जो भी आएंगे उन सबको ये चाहेंगे कि यज्ञ कुंड के पास या फिर बाहर परिधि में बैठ करके आप सब लोग मंत्र पाठ करें, जो आपको सिखाया जाएगा कि सभी लोग जो है गणेश अथर्वशीर्ष का और श्री सूक्त का साथ साथ पाठ करेंगे। हजारों कंठों से एक साथ इतनी ध्वनियाँ निकलें तो कैसा भी दुर्भाग्य व्यक्ति का वो टूटेगा जरूर और सौभाग्य जागृत होगा, रक्षा कवच आपका काम करेगा। साथ साथ में आप सबको हम ये चाहेंगे कि अपना अपना श्री यंत्र भी साथ में लेकर आएं, क्योंकि उसकी प्राण प्रतिष्ठा भी साथ में की जाएगी। और एक विशेष चीज़ इस बार वैभव साधना अनुष्ठान साथ साथ में कराएंगे और वरदान सिद्धि साधना, तो इसकी बुकिंग अलग होगी। तो ये दोनों चीज़ें आप यज्ञ में भी भाग लें और साधना में भी भाग लें। साथ साथ में एक मज़े की बात ये रहेगी कि सुबह जैसे यज्ञ चल रहा है तो शाम को अनुष्ठान वाले कार्यक्रम और कुछ अलग तरह की चीज़ें भी इस बार होंगी जो बहुत आकर्षक होंगी और आपको जो है बहुत आनंद उसका आएगा। तो मैं चाहूँगा कि इस कार्यक्रम में आप बढ़ चढ़ कर भाग लें और यदि कोई नहीं आ पा रहा है तो संकल्पित यजमान बन करके अपने घर में बैठे बैठे ही आप सामने उसमें शामिल होकर के और उसी तरह की मनोभावना बनाएं। आपकी भाव तरंगें भी आपका कल्याण करेंगी। आप सबके लिए मेरी बहुत बहुत मंगल कामनाएं। 6 अक्टूबर से 9 अक्टूबर का दिन आप बुक कर लीजिए और आनंद धाम आश्रम में पधारिए। मैं आपकी प्रतीक्षा कर रहा हूँ।